ऑलराइट गाइस, ये है mivi collar classic pro और ये है realme buds wireless 2 neo। दोनों के बीच में प्राइस डिफरेंस जो है वो बहुत ही कम है। इसकी प्राइस है थर्टीन हंड्रेड रुपीज और इसकी प्राइस है नाइन हंड्रेड रुपीज। दोनों की प्राइस बहुत ही ज्यादा फ्लक्चुएट होती रहती है। दोनों की प्राइस जो है वो डिपेंड करती है आप कब परचेस करते हो। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं करने वाली हूँ दोनों का कंपेरिजन, ताकि आप लोगों के लिए ईजी हो जाए। आप दोनों में से कोई भी एक प्रोडक्ट अगर परचेस करना चाहते हो तो आपके लिए इजी हो जाए कि एक, एक ही वीडियो से आपको पता चल जाए कि आपको कौन सा प्रोडक्ट जो है वो परचेस करना चाहिए। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, दोनों के ऊपर जो है वो डिटेल में, हाँ वीडियो तो अवेलेबल है ही, दोनों का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू, तो वो भी एक बार चेकआउट कर लेना गाइज इस वीडियो के बाद। इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन अगर आप चैनल पर नए हो तो please make sure to subscribe this channel and press the notification bell also, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसे ही वीडियोस देखने को मिलते हैं। And now let's get started. सबसे पहले डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात की जाए तो नो डाउट दोनों की बिल्ड क्वालिटी आपको बहुत ही अच्छी देखने को मिलती है। यहाँ पर अगर हम लोग बात करें mivi collar classic pro के बारे में, तो यहाँ पर इसके जो मैग्नेटिक ईयर टिप्स है वो भी मैग्नेट स्ट्रॉन्ग है, लेकिन यहाँ पर आपको ऑन एंड ऑफ का फंक्शनैलिटी देखने को नहीं मिलता है। इसे यहाँ पर हमें मैन्युअली ऑन एंड ऑफ करना पड़ता है। यहाँ पर आपको बटन्स मिलते हैं अलग से, जहां से आपको इसे ऑन एंड ऑफ करना पड़ता है। यहाँ पर नेकबैंड के बारे में बात की जाए तो नेकबैंड जो है वो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। थोड़ा सा फ्लेक्सिबल है गाइस यहाँ पर ये नेकबैंड, आप चाहो तो इसे फोल्ड करके भी रख सकते हो, लेकिन ये जो नेकबैंड का ये डिजाइन है वो थोड़ा सा आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। उसी के साथ अगर हम लोग बात करें realme buds के डिजाइन की, तो पर्सनली मुझे ज्यादा अच्छी लगती है realme buds के नेकबैंड के डिजाइन, क्योंकि ये थोड़ा सा हैंडी हो जाता है कंपैरेटिवली, क्योंकि यहाँ पर इसके साथ इसका वायर जो है वो बहुत ही आपको बड़ा देखने को मिलता है। दोनों को मैं एक साथ पहन के आपको दिखाती हूँ ताकि आपको अंदाजा आ जाए। तो इस तरह से आपको दोनों ही नेकबैंड जो है वो देखने को मिलते हैं। यहाँ पर ये मैग्नेटिकली ऑन एंड ऑफ होते हैं। यहाँ पर इसका मैग्नेट भी स्ट्रांग है और नो डाउट इसका मैग्नेट भी स्ट्रांग है, लेकिन ये कुछ इस तरह से आप इसे कैरी करने के लिए ये यहाँ पर ऑन एंड ऑफ का बटन आपको देखने को नहीं मिलता है। तो दोनों की डिजाइन कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलते हैं। अब हम बात करें ईयर टिप्स के डिजाइन की, तो यहाँ पर दोनों ही ईयर टिप्स जो है वो बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल देखने को मिलते हैं। अगेन मैं पहन लेती हूँ इसको दोनों को और फिर मैं आपको बताती हूँ इसके ईयर टिप्स कैसे आपको देखने को मिलते हैं। तो कुछ इस तरह से ये देखो, यहाँ पर लेफ्ट में मैंने कनेक्ट कर लिया है, लगा लिया है realme buds और यहाँ पर mivi collar classic pro। तो दोनों के अंदर आपको कंफर्ट वाइज बहुत ही अच्छा कंफर्टेबल देखने को मिलता है। ENC बहुत ही अच्छा है यहाँ पर। जैसे ही आप इसे पहन लेते हो तो नॉइस कैंसलेशन तो हो ही जाता है। दोनों के अंदर आपको डिफरेंट टाइप का कंफर्ट देखने को मिलता है, आ, लेकिन दोनों के अंदर कंफर्ट बहुत ही अच्छा है गाइज, मैं कहना चाहती हूँ।
और साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। दोनों के अंदर नॉइस कैंसलेशन बहुत ही अच्छा है। साउंड क्वालिटी के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर हमें 11.2 mm के ड्राइवर्स देखने को मिलते हैं नियो के साथ। उसी के अंदर उसी के साथ अगर हम लोग बात करें mivi collar classic pro के बारे में तो यहाँ पर आपको 13 mm के डायनेमिक ड्राइवर्स देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से दोनों के अंदर साउंड क्वालिटी तो बहुत अच्छी आती है। डेडिकेटेड डायनेमिक ड्राइवर्स होने की वजह से बेस वाले सॉन्ग्स दोनों के अंदर अच्छे बजते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं कहना चाहती हूँ रियलमी लिंक ऐप का आपको सपोर्ट देखने को मिलता है रियलमी बड्स के साथ, तो उसकी वजह से आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिलते हैं Realme buds wireless 2 neo के साथ। पूरी तरह से आप जो है वो कस्टमाइज कर सकते हो, साउंड एक्सपीरियंस अच्छा हो जाएगा आपका रियलमी बड्स को यूज करते हो रियलमी लिंक ऐप के साथ, तो साउंड इफेक्ट वगैरह आप जो है वो फुल्ली तरह से कस्टमाइज कर सकते हो। और यहाँ पर हमें कुछ ऐसे एक्स्ट्रा फीचर्स तो नहीं देखने को मिलते रियलमी क्लासिक प्रो के साथ, लेकिन यहाँ पर भी आपको साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छी देखने को मिलती है गाइस। नो डाउट यहाँ पर भी आपको साउंड क्वालिटी अच्छी ही देखने को मिलने वाली है। तो साउंड के मामले में तो आपको दोनों के अंदर बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस मिलने वाला है। बैटरी के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर रियलमी के अंदर आपको मिलता है 17 आवर का बैटरी बैकअप, वहीं पर आपको रियलमी क्लासिक प्रो के अंदर 72 आवर्स का बैटरी बैकअप देखने को मिलता है। दोनों ही क्विक चार्जिंग और फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ आते हैं। यहाँ पर आपको रियलमी नियो को अगर आप फास्ट चार्जिंग करते हो 10 मिनट्स के लिए तो यहाँ पर आपको 12 आवर का बैटरी बैकअप देखने को मिलता है। वहीं पर आप अगर 10 मिनट के लिए चार्ज करोगे क्लासिक प्रो को तो यहाँ पर आपको 10 घंटे का बैटरी बैकअप मिलता है। ओवरऑल मैं कहना चाहती हूँ दोनों के साथ आपको बैटरी बैकअप बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है और दोनों ही नेकबैंड आते हैं डुअल कनेक्टिविटी के साथ। गेम मोड दोनों के अंदर आपको मिलता है, लेटेंसी बहुत ही कम आपको देखने को मिलते हैं दोनों के अंदर। लेकिन गेमिंग वाइज अगर देखा जाए तो आपको रियलमी नियो के साथ ज्यादा अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। mivi collar classic pro का डिजाइन जो है वो थोड़ा सा प्लास्टिक सा है और यहाँ पर हमें जो है वो बटन मिलते हैं, वो बटन्स भी थोड़े से आवाज करते हैं गाइस। यहाँ पर बटन कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलते हैं और साथ में यहाँ पर अगर हम लोग बात करें फंक्शंस के इस बटन के, तो इस दो बटन से आप सारी चीजें कंट्रोल कर सकते हो। दोनों के अंदर आपको सेम फंक्शन देखने को मिलते हैं, लेकिन वही यहाँ पर रियलमी लिंक ऐप के थ्रू आप जो है वो रियलमी बड्स के अंदर कस्टमाइज कर सकते हो। सो गाइज ये था quick comparison of Realme buds wireless 2 neo and Mivi collar classic pro. दोनों के अंदर प्राइस डिफरेंस अराउंड रहता है फोर टू फाइव हंड्रेड रुपीज। तो अगर आप बजट में नेक बैंड परचेस करना चाहते हो तो आप mivi collar classic pro की तरफ जा सकते हो, लेकिन आप लॉन्ग टर्म के लिए यूज करना चाहते हो और आपको बजट का कोई इशू नहीं है तो आपको तो definitely Realme buds wireless 2 neo ही परचेस करना चाहिए गाइज। ये मैं गारंटी लेती हूँ, आपको डेफिनेटली ये प्रोडक्ट परचेस करना ही चाहिए, आपको अच्छा ही लगेगा। mivi collar classic pro जो है वो एक बजट सेगमेंट को टारगेट करते हुए यहाँ पर mivi collar classic pro का जो डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी वगैरह है थोड़ा सा यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज किया है मिवी ने। दोनों के डिटेल में वीडियो अवेलेबल है गाइज, आप लोग चाहो तो चेकआउट कर सकते हो। आ, लेकिन अगर आप इसे भी परचेस करना चाहते हो तो ये नेक बैंड भी बुरा नहीं है, साउंड क्वालिटी अच्छी है, माइक क्वालिटी यहाँ पर अच्छी है दोनों की, तो दोनों के साथ माइक क्वालिटी अच्छी है और साउंड क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है। एनवायरमेंटल नॉइज कैंसलेशन दोनों के अंदर अच्छा है, M E M S mic दिए है इस प्रोडक्ट के साथ, mivi collar classic pro के साथ। तो ये सारी चीजें आप लोग ध्यान में रखकर जरूर परचेस कर सकते हो। डेफिनेटली आपको लिंक मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं बहुत ही जल्द एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।